नमस्कार दोस्तों, अगर मैं बात करूँ तो कोटक कोटक ने अगर मैं स्टॉक की बात करें तो 22 लाख से 23 लाख शेयर बेच डाले हैं। और अगर ओवरऑल बात की जाए तो ओवरऑल अगर मैं कहूँ तो उसमें भी काफ़ी बड़ा अमाउंट बेचा गया है, करीबन करीबन सत्तावन लाख शेयर बेचे गए हैं इसके अंदर। कोटक ने तो अपना sixty percent Kotak mutual fund ने बेच डाला है। तो सत्तावन लाख शेयर बिकने के बाद क्या होने वाला है? क्या बहुत बड़ी गिरावट होने वाली है? नहीं नहीं, क्योंकि चौहत्तर करोड़ से भी ज़्यादा शेयर्स हैं एक्चुअली म्यूचुअल फंड्स के पास। इसके प्राइस अमेजिंग है। कल भी मैंने इस पर वीडियो बनाई थी और आप लोगों को बताया था कि और भरोसा होना चाहिए। देखिए, भरोसा बहुत ज़रूरी चीज़ है। भरोसे के नाम पे अगर कहूँ तो इससे ज़्यादा भरोसा किस चीज़ पे हो सकता है? बिजनेस पे भरोसा होना चाहिए, चीज़ पे भरोसा होना चाहिए, कंपनी पे भरोसा होना चाहिए कि फ्यूचर कैसे रेडी हो रही है। फ्यूचर पे अगर रेडी नहीं है तो कंपनी पे कभी भी इन्वेस्ट मत कीजिए। Best of the best businesses में है ये कंपनी, काफ़ी प्रॉफिटेबल है। और अगर मैं बात करूँ हर रोज़ इसका देखिए ट्रेडिंग भी बढ़ती जा रही है, इसके अंदर लोगों में डिमांड भी बढ़ती जा रही है। इसके अंदर आप देखिए कहाँ सत्तावन लाख थी पर डे के हिसाब से थी, अब एक करोड़ से पर डेढ़ करोड़ के करीब पहुँच गई है। ये पिछले कुछ दिनों में अचानक से बढ़ती जा रही है। जब ऐसा पैटर्न दिखने लगे तो समझ जाइए कि शेयर्स में तेज़ी आने वाली है, काफ़ी हद तक तेज़ी आने वाली है। डिलीवरी बढ़ रही है, वॉल्यूम्स बढ़ रहे हैं, तब असर है। देखिए असर किस बात का, देखिए टाटा स्टील में 913 कल भी मैंने खबर बताया था कि ये स्टॉक वो है जो रेडी है थोड़ा बाउंस बैक के लिए। क्यों? देखिए मेन रीजन जो इसका है वो स्प्लिट का है। उनतीस जुलाई को वन रेशियो टेन में स्प्लिट होने वाला है, वही मेन रीजन है सबसे बड़ा इसमें जो तेजी आने वाली है। तो उस पर नज़र बनाए रखनी है। कोई रिकमेंडेशन नहीं है, बट स्टॉक में जान है।